रविवार को बाबा को संरक्षण देने के आरोप में जेल गए अखिल भारतीय राष्ट्रीय ब्राह्मण समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय त्रिपाठी के निर्माणाधीन कॉम्प्लेक्स के अवैध हिस्से पर मामा का बुलडोजर चल गया। कॉम्प्लेक्स को ढहाने के लिए लाव लश्कर के साथ प्रशासन की टीम पहुंची और निर्माणाधीन कॉम्प्लेक्स को धराशायी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। भारी संख्या में पुलिस बल की मौजूदगी में ये कार्रवाई की गई। रीवा के सर्किट हाउस में हुए दुष्कर्म के मामले में शामिल आरोपियों के घरों पर मामा के बुलडोजर का कहर लगातार जारी है। मुख्य आरोपी सीताराम और विनोद पांडे के घर में प्रशासन ने पहले ही बुलडोजर चला दिया था। वहीं रविवार को लाव लश्कर के साथ पहुंची पुलिस की टीम ने रेलवे तिराहे के पास संजय त्रिपाठी के निर्माणाधीन भवन के अवैध हिस्से को गिरा दिया। इसकी गिराने की तैयारियां शनिवार से ही शुरू कर दी गई थी, जिसे रविवार को पूरा कर दिया गया। बाबा से पूछताछ के दौरान कई अहम राज उजागर हुए थे, जिसमें अखिल भारतीय ब्राह्मण समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय त्रिपाठी और उनके भांजे अंशुल मिश्रा का नाम सामने आया था और बाबा को भगाने और संरक्षण देने का आरोप भी लगा था। बाबा सीताराम ने दुष्कर्म की घटना को अंजाम देने के बाद फरार होकर संजय त्रिपाठी के फार्म हाउस में शरण ली थी। इसके बाद उन्हीं की फॉर्च्यूनर गाड़ी से सीधी के लिए उसे भगा दिया गया था। इस खुलासे के बाद पुलिस ने संजय त्रिपाठी और उनके भांजे अंशुल को भोपाल से गिरफ्तार कर लिया था, जिन्हें शनिवार को बाबा के साथ ही न्यायालय में पेश किया गया था, जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया था। वहीं शनिवार को जिला कलेक्टर और एस पी ने संजय त्रिपाठी के निर्माणाधीन कॉम्प्लेक्स का निरीक्षण किया था, जिसके बाद रविवार को उसके अवैध हिस्से को गिरा दिया गया।
जे सी बी के सामने पर रही।
गिराई जा रही है, क्या घटना हुई थी? किस घटना?
ये आज आज जो ये निर्माण कार्य तोड़ा जा रहा है, अनधिकृत रूप से बनी हुई बिल्डिंग है जो संजय त्रिपाठी पिता आकाश त्रिपाठी के नाम पर दर्ज है और इसका एक हिस्सा इसलिए गिराया जा रहा है क्योंकि अनधिकृत रूप से शासकीय भूमि में बना हुआ निर्माण है और नियम के विपरीत बना है ये।